हेलो दोस्तों, कैसे हो आप सभी लोग। आप लोग का स्वागत है फिर से हमारे यूट्यूब चैनल medical Wala में। दोस्तों, मैं आज आप सबको AcneStar Cream के बारे में पूरी जानकारी देने वाला हूं कि इस क्रीम का यूज़ हमें कब और कैसे करना चाहिए, इसके यूज़ करने के क्या फ़ायदे हैं और इसके नुकसान क्या हैं। दोस्तों, इस वीडियो में मैं आपको पूरी जानकारी देने वाला हूं कि AcneStar Cream कैसा कार्य करता है, इसको चेहरे पर कितनी मात्रा में और कब लगाना चाहिए, इसका डोज क्या है। दोस्तों, आज मैं आप सबको पूरी जानकारी हिंदी में आपको दूंगा। तो दोस्तों, वीडियो में अंत तक बने रहें। अगर आपने हमें यूट्यूब चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और वीडियो को लाइक कर दीजिए, ताकि ऐसी वीडियो आपको हमारे यूट्यूब चैनल पर मिलती रहेगी। तो दोस्तों, बिना देरी के करते हैं वीडियो को स्टार्ट।
दोस्तों, बात करते हैं सबसे पहले AcneStar Gel के बारे में। दोस्तों, इसमें दो फार्मूले होते हैं। पहला क्लिंडामाइसिन, जो कि हमारे चेहरे में पिंपल्स, दाने को रोकने के लिए मदद करता है। दूसरा निकोटिनामाइड। दोस्तों, ये विटामिन बी सिक्स होता है, जो कि हमारे चेहरे के लिए बहुत ही आवश्यक होता है। अगर विटामिन बी सिक्स की कमी हो जाती है तो हमारे चेहरे में जगह-जगह दाने निकलते हैं। ये जो निकोटिनामाइड होता है हमारे चेहरे में विटामिन बी सिक्स की तरह कार्य करता है और पिंपल्स को फैलने से रोकता है। दोस्तों, बात करते हैं AcneStar Cream के कंपनी के बारे में। तो दोस्तों, ये मैनकाइंड कंपनी की बनी हुई है। जैसा कि आप इस पे देख सकते हैं, ये बाईस ग्राम का ट्यूब होता है, जो कि दोस्तों इसके प्राइस के बारे में बात करें तो इसमें एक सौ दस रुपया है। आपको किसी भी मेडिकल स्टोर पर ये सौ रुपये का आसानी से मिल जाएगा। आप इसको किसी भी मेडिकल स्टोर से सौ रुपये से खरीद सकते हैं। दोस्तों, अब मैं आपको इस क्रीम को निकाल कर भी दिखा देता हूं कि अंदर किस प्रकार से होता है। तो दोस्तों, आप AcneStar Cream अंदर कुछ इस प्रकार को देखने को मिल सकता है, जो कि ये ट्यूब के फॉर्म में कुछ इस प्रकार से होता है AcneStar।
Cream.
दोस्तों, बात करते हैं AcneStar Cream के बारे में कि इसका उपयोग किन किन चीज़ों में किया जाता है। तो दोस्तों, अगर फेयरनेस की बात की जाए तो AcneStar का नाम नहीं सुना है तो मतलब क्या ही सुना। दोस्तों, ये फेयरनेस के लिए सबसे अच्छी और सबसे बेस्ट क्रीम है। आपके चेहरे में अगर कहीं पर भी पिंपल्स हैं, आंखों के नीचे कालापन है, झाइयाँ हैं, मुहासे हैं, तो आप इस क्रीम का यूज़ बिल्कुल बहुत अच्छे तरीके से कर सकते हैं। ये उसमें बहुत अच्छा कार्य करता है और ये दोस्तों सभी को बिल्कुल गोरा बना देता है। आप इसका एक बार इस्तेमाल जरूर कीजिएगा। दोस्तों, अब बात करते हैं AcneStar Gel के बारे में कि इसका यूज़ हमें किस किस तरीके से करना चाहिए, इसका यूज़ करने का सही तरीका क्या है।
तो दोस्तों, सबसे पहले तो आप अपने चेहरे को अच्छी तरह से साबुन से धुल लीजिए। उसके बाद आप अपने चेहरे को अच्छी तरह से किसी साफ तौलिए से पोंछ लीजिए। उसके बाद ही आप इस क्रीम को हल्का और थोड़ी सी मात्रा में जहां पर पिंपल्स है वहां पर लगाना चाहिए और लगाने के बाद आपको उस पर अच्छी तरह से मालिश बिल्कुल हल्के हाथों से ही करनी है। दोस्तों, इसको लगाते समय अपने चेहरे पर, आँखों और होंठ पर इसको ना लगाएं तो ज़्यादा बेहतर है। मतलब कि आपको इसको आँखों में और होंठ पर नहीं लगाना है। आप इसको आँखों के नीचे यूज़ कर सकते हैं और जहां पर भी आपके पिंपल्स हैं, काले धब्बे हैं या मुहासे हैं, आप वहां पर इसको बिल्कुल अच्छी तरह से यूज़ कीजिए। आपको इसको दिन में केवल दो बार ही यूज़ करना है, सुबह और शाम में, और तीस बारह इसको यूज़ बिल्कुल ही नहीं करना है। या तो आप अपने डॉक्टर के बताए नियमानुसार भी यूज़ कर सकते हैं। दोस्तों, आपको इसका फ़ायदा एक ही दो सप्ताह के बीच में ही दिखना शुरू हो जाएगा। ये क्रीम बहुत अच्छा कार्य करता है, जो कि चेहरे में गोरा बनाने के लिए यूज़ की जाती है। दोस्तों, बात करते हैं AcneStar Gel के साइड इफ़ेक्ट के बारे में। तो दोस्तों, इसका साइड इफ़ेक्ट बहुत ज़रूरी नहीं होता, क्योंकि मतलब इसका साइड इफ़ेक्ट नहीं होता है। आपको कभी-कभी इसको लगाने के बाद अपने चेहरे में झुंझुनाहट या जलन देखने को मिल सकती है। वैसे दोस्तों, लगभग लगभग लोगों में इसका कोई भी साइड इफ़ेक्ट नहीं दिखा है। ये क्रीम बहुत अच्छा है। अगर आपको कोई भी साइड इफ़ेक्ट दिखता है तो आप अपने डॉक्टर की सलाह ज़रूर लें और इस क्रीम को तुरंत ही बंद कर दीजिए। तो दोस्तों, आज के लिए बस इतना ही। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में किसी नए प्रोडक्ट के साथ। अगर आपने अभी तक हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और वीडियो को लाइक कर दीजिए, ताकि ऐसे वीडियो आपको हमारे यूट्यूब चैनल पे मिलती रहेंगी। तो दोस्तों, आज के लिए बस इतना ही। Good bye, thank you.